हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फोर्थ अप्रैल से लेकर टेंथ अप्रैल तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और मैं अभी आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी चीज़ के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि कुछ लोगों का मुझे इंस्टा पे मैसेज आया, मैम हम आपको कॉल करना चाह रहे हैं, आपका नंबर नहीं मिल रहा है। और हो सकता है कि जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा और आप अपना पर्सनल सेशन भी बुक करा सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of cups and financial and material changes. तो देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ इश्यूज, कुछ मसले, कुछ प्रॉब्लम्स, कुछ चैलेंजेस रह रहे हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो ये चैलेंजेस, ये प्रॉब्लम्स सबके लिए डिफ़र कर सकते हैं, लेकिन मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड, मनी पैसे से रिलेटेड एक प्रॉब्लम, एक इशू ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए इस चीज़ को सुन के लियोज आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि ये वीकली रीडिंग होती है और वीकली रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं, छोटी मोटी सी चीज़ें हमें ज़्यादा परेशान करती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। और देखिए दूसरी बात, मुझे ऐसा याद आ रहा है कि लास्ट टाइम भी आप लोगों के लिए सिमिलर से कार्ड्स थे। हो सकता है कि लास्ट वीक की ही एनर्जीज इस वीक कंटिन्यू कर रही हैं, जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी इश्यूज़ हैं, मसले हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी इंसान से आपको बहुत उम्मीदें थी, बहुत एक्सपेक्टेशंस थी और कहीं उनकी तरफ से वैसा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, और इसीलिए या अदरवाइज़ भी एक अकेलापन, एक रिजेक्शन मन ही मन आप महसूस कर रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि भाई चीज़ें आपके हिसाब से नहीं हो रही हैं। और देखिए इन्हीं चीज़ों पे आप बहुत ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं। या मैं कह सकती हूँ कि जो चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं या फिर जो प्रॉब्लम्स हैं उन पे आप बहुत फोकस कर रहे हैं। और देखिए जब भी, भी फाइव ऑफ कप्स का कार्ड आता है
हम यही कहते हैं कि सब कुछ ख़राब नहीं हो रहा है। और देखिए वैसे भी अगर हम अपनी लाइफ को भी देखें तो कोई भी दुनिया में इंसान नहीं है जिसकी लाइफ में सब कुछ ख़राब हो रहा हो। कुछ ना कुछ अच्छा हमारी लाइफ में ज़रूर होता है। और यहाँ पे तो देखिए फाइव ऑफ कप्स का कार्ड क्लियरली आपको बता भी रहा है कि कुछ अच्छी चीज़ें भी हाल फिलहाल आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हुई हैं, लेकिन आप उन पे नहीं फोकस कर पा रहे हैं या फिर उन पे नहीं आप फोकस कर रहे हैं, उनको नहीं आप देख रहे हैं। तो थोड़ा सा अपने you know energies में एक शिफ्ट लेकर आएँ, जो चीज़ें अच्छी चल रही हैं आप उन पे फोकस करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of wands and obstacles and challenges. तो देखिए ये दोनों कार्ड्स भी कहीं इश्यूज, मसले, प्रॉब्लम्स की बात करते हैं। और देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए बहुत ग्रेट एनर्जीज नहीं रहती हुई दिख रही हैं। स्पेसिफिकली हम पर्सनल फ्रंट को अगर देखें तो हो सकता है जो भी काम आप करने जाते हैं आपको एक स्मूथ गोइंग नहीं मिलती है, किसी ना किसी तरीके की अड़चन आ जाती है। और कुछ लोगों के लिए देखिए ये कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज एक्सटर्नल हो सकती हैं, जहाँ पे जो भी लोग आपके आसपास हैं उनके साथ आपके व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं, उनके साथ आर्ग्यूमेंट्स हो रही हैं, उनके साथ किसी लेवल पे एक कॉन्फ्लिक्ट भी रह रही है। और अगर ऐसा आप पाएँ लियोस तो कोशिश करके इस कॉन्फ्लिक्ट में ज़्यादा अपने आप को इन्वॉल्व ना करें, अनलेस एंड अनटिल आपको लगे कि भाई बहुत ज़रूरी है। और अगर ये कॉन्फ्लिक्ट इंटरनल है, यानी कि किसी चीज़ को लेकर एक दुविधा है, एक उलझन है, तो थोड़ा सा पॉज करके चीज़ों को समझें, इनका क्या रूट कॉज है, क्या सल्यूशन है, उस पे आप ज़्यादा फोकस करें। क्योंकि देखिए जब तक हम प्रॉब्लम पे फोकस करते रहते हैं तब तक हम प्रॉब्लम को ही एनर्जी दे रहे होते हैं और वही हमारी लाइफ में बढ़ भी रही होती है। और जैसे ही हम अपना फोकस प्रॉब्लम से हटा के सल्यूशन पे डालते हैं तभी कहीं देखिए एक सुकून, एक पीस अपनी लाइफ में लाते हैं, तभी एक हल भी हमें मिलता है और तभी हम बेटर भी फील करते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक लियोज आप ज़रूर रखें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए वेल डिजर्व्ड रिवॉर्ड का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि अगेन कुछ अच्छी चीज़ें हाल फिलहाल आपकी लाइफ में हुई हैं जिनके लिए आपने बहुत you know मेहनत करी है, बहुत एफर्ट किया है, तो उनको ज़रूर आप एंजॉय करें। और नटशेल में देखिए जो चीज़ें आपकी लाइफ में अच्छी चल रही हैं, मैं फिर से कहूँगी आप उनके ऊपर फोकस करें, क्योंकि देखिए जब हम ऐसा करते हैं तो एक बेटर एनर्जीज़ अपने लिए लेकर आते हैं और जब हम बेटर एनर्जीज़ में वाइब्रेट कर रहे होते हैं तभी कहीं बेटर चीज़ें हम यूनिवर्स से भी अपनी लाइफ में ला पाते हैं।
एंड चक्रा से आप लोगों के लिए सेक्रल चक्रा का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of orange rust आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।